नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel 5G kheti Badi में। और आज के इस वीडियो में हम सरसों की टॉप पाँच वेराइटियों के बारे में बात करने वाले हैं। कौन कौन सी वेराइटी ने पिछले साल अच्छा उत्पादन दिया था, उसकी हमने लिस्ट बनाई है। तो देखते हैं कौन कौन सी वेराइटी है जो सबसे अधिक उत्पादन दिया था। सभी वेराइटियाँ अपने अपने क्षेत्र में इन पाँच गुणों के साथ पाई उत्पादन अच्छा देती हैं। पाँचों वेराइटियों में एक एक गुण विशेष है तो हमने उसी हिसाब से पाँचों वेराइटियों को टॉप पर रखा है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें हमारे चैनल को, ताकि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करते हैं पाइनर की पैंतालीस एस छियालीस वेराइटी की। यह एक हाइब्रिड वेराइटी है पाइनर की। इस वेराइटी की अगर विशेषताओं की बात करें तो इस वेराइटी की ऊंचाई लगभग 160 सेंटीमीटर से 180 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई होती है और इस वेराइटी में अधिक फुटान होती है, अधिक फलियाँ आती हैं। यह वेराइटी भी किसानों की पसंदीदा वेराइटी बन चुकी है। इससे भी कई किसान लगाते हैं और अच्छी पैदावार लेते हैं। यह वेराइटी 12 से 13 क्विंटल प्रति एकड़ तक अधिकतम उत्पादन दे सकती है। अगर आप समय पर लगाएँ और अच्छी पैदावार, अच्छी क्वालिटी में आपकी फसल हो तो 12 से 13 क्विंटल दे सकती है प्रति एकड़ उत्पादन। किसान भाइयों, इस फसल की कटाई आपको समय पर करनी होगी क्योंकि इसमें खरने की समस्या होती है तो जब कटाई करें तो समय पर ही करें, लेट कटाई इसमें खरने की समस्या आती है। अब दूसरे नंबर पर किसान भाइयों बात करते हैं। दूसरे नंबर पर किसान भाइयों हैं बायर कंपनी की बावन बाईस, ये भी एक अच्छी वेराइटी है। कई किसान इसे भी लगाते हैं और इसमें भी काफ़ी अच्छी पैदावार देखने को मिली है। बारह से चौदह क्विंटल का उत्पादन हमें आमतौर पर इसमें देखने को मिला है। अधिकतम चौदह क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन देखने को मिला है। इस वेराइटी की भी ऊंचाई 160 से 180 सेंटीमीटर होती है। यह वेराइटी 125 से 30 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यह वेराइटी अगेती और पछेती दोनों फसलों में आप बुआई कर सकते हो इस वेराइटी का। इस वेराइटी को आप उन क्षेत्रों में लगाएँ जहां आपके पास पर्याप्त पानी की मात्रा हो। अधिक पानी की व्यवस्था वाले क्षेत्र में यह वेराइटी अच्छी मानी गई है। तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं श्री राम की सोलह छाछठ। ये भी एक हाइब्रिड मुस्टंड बीज है। यह वेराइटी कम पानी वाले क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी गई है। साथ ही आप इस वेराइटी की अगेती और पछेती दोनों समय में बुआई कर सकते हैं। दोनों टाइम में इसकी अच्छी उत्पादन देखने को मिलती है। यह वेराइटी 125 से 30 दिन में पक्के तैयार हो जाती है और इस वेराइटी में भी आपको 12 से 13 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन देखने को मिलता है। अधिकतम उत्पादन 13 क्विंटल प्रति एकड़ तक आप इस वेराइटी से ले सकते हो। चौथे नंबर पर आती है एडवांटा की 414। यह भी एक अच्छी वेराइटी है।
इस वेराइटी के पौधे की ऊंचाई 145 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर के आसपास तक रहती है। यह वेराइटी अगेती बुआई के लिए अच्छी मानी गई है। अगेती बुआई में यह वेराइटी अच्छा पैदावार देती है। साथ ही अधिक पानी वाले क्षेत्रों में भी यह अच्छा उत्पादन देती है। इस वेराइटी में अधिक पानी की आवश्यकता होती है। इस वेराइटी में 12 से 13 क्विंटल प्रति एकड़ तक आपको पैदावार देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी खासी पैदावार है अगर आपके पास अच्छा पानी है तो। पाँचवें नंबर पर हम बात करते हैं पैंतालीस एस पैंतीस, पायनियर की पैंतालीस एस पैंतीस। ये सौ से एक सौ पाँच दिन में तैयार हो जाती है। इस वेराइटी के आप पछेती बुआई भी कर सकते हो, अगेती भी कर सकते हो, लेकिन ये जल्दी पक के तैयार हो जाती है। इस वेराइटी से आप आठ से दस क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन ले सकते हैं। ये भी एक अच्छी वेराइटी मानी गई है कम पानी वाले क्षेत्रों के लिए। यह पाँचों वेराइटियों अपने अपने क्षेत्रों और पानी और समय के आधार पर उच्च मानी गई हैं। इनमें से आप अपने खेत और मौसम के अनुकूल अपने लिए कोई भी वेराइटी का चयन कर सकते हो। जो भी वेराइटी आपके स्थान और मौसम के अनुकूल हो उसका आप चयन कर सकते हैं। और इनके अलावा भी कुछ वेराइटियाँ और हैं। अगर आपको लगता है कि कोई वेराइटी और बढ़िया उत्पादन देती है तो आप हमें कमेंट में उसका नाम बताएँ, हम उसका भी डिटेल में वीडियो बनाने की पूरी कोशिश।
किसी और फसल से जुड़ी कोई जानकारी चाहिए हो तो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपको उचित सुझाव देने के लिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।